अगर आप भी Airtel Payment Bank के साथ बीसी या एजेंट आईडी है आपके पास तो फिर Airtel Payment Bank में अकाउंट कैसे ओपन करना होता है, ये मैं आपको इस आज इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो पूरी देखना और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।
Airtel Payment Bank पे पोर्टल पे आने के बाद आपको मोबाइल नंबर डालना होता है और इंडियन सेलेक्ट करना होता है। यस सेलेक्ट करने के बाद मोबाइल नंबर डालने के बाद सेंड कोड पे क्लिक करना होता है। जैसे ही ओटीपी आएगा आपको ओटीपी डालना है और ओटीपी डालने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना होता है। ठीक है, मैं ओटीपी डाल देता हूँ और नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपको customer का आधार नंबर डालना होता है। आधार नंबर डालने के बाद जो कंफर्मेशन है उस पर टिक करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना होता है और फिर customer का फिंगरप्रिंट लेना होता है डिवाइस पे। आपको अपनी डिवाइस कनेक्ट करके रखनी है। जैसे फिंगरप्रिंट कनेक्ट हो जाएगा उसके बाद नेक्स्ट जो स्क्रीन है वो ओपन होके आ जाएगी, जिसमें आपको customer का पैन नंबर डालना होता है। अगर आपके customer के पास पैन नंबर नहीं है तो प्रोसेस विदाउट पैन कार्ड कर देना होता है। प्रोसेस विदाउट पैन कार्ड करोगे उसके बाद customer की जो डिटेल वगैरह होगी वो ओपन होके आ जाएगी। आपको चेक कर लेना है और नीचे आने के बाद जो कॉरस्पॉन्डेंट एड्रेस है वो अगर सेम नहीं है तो भरना है, वरना टिक करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फादर नेम डालना होता है, मैरिटल स्टेटस डालना होता है और ऑक्यूपेशन डालना होता है, मतलब फादर पिता का नाम, शादीशुदा है या फिर नहीं और क्या काम करते हैं वो डालना होता है। उसके बाद वो आप जैसे स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट डाल सकते हैं, अगर और कोई वर्क करते हैं तो नीचे अदर होता है वो सिलेक्ट करना होता है। उसके बाद सैलरी डालनी होती है, ज़ीरो कर देते हैं यहाँ पर क्योंकि कोई सैलरी नहीं है अर्न करती है। उसके बाद नॉमिनी अगर भरना चाहते हो भर सकते हो, वरना I don't want पे क्लिक करके सबमिट कर देना होता है। अकाउंट टाइप सिलेक्ट करना होता है और यहाँ पे नीचे अमाउंट ज़ीरो ही रखता हूँ मैं, क्योंकि इसमें मैं रुपये ऐड नहीं करूँगा। सौ रुपये जो अकाउंट ओपनिंग चार्ज कटता है वही सिर्फ कटेगा यहाँ से। और नीचे फिर कंटिन्यू करते रहना है, नेक्स्ट करते रहना है चेक करके डिटेल। और सारी डिटेल चेक करने के बाद एक बार फिर से फिंगरप्रिंट customer का लेना होता है। जैसे हाँ फिंगरप्रिंट कैप्चर हो जाएगा तो customer का अकाउंट ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको अपना एम पिन डालना होता है, जो सौ रुपये अकाउंट ओपनिंग चार्ज है वो आपके अकाउंट से कट जाएगा।
एम पिन मैंने डाल दिया है और सबमिट कर दिया है। थोड़ी देर वेट करना होता है। और उसके बाद अगर आप डीबीटी ऑन करना चाहते हो अपने Airtel Payments Bank में तो वो यस कर देना होता है। और फर्स्ट टाइम है तो फर्स्ट टाइम, नहीं तो लिंक Airtel Payment Bank पे क्लिक करने के बाद और जो कंसर्न वगैरह देने के बाद customer का फिर से फिंगरप्रिंट लेना होता है। इससे आपको कमीशन मिलता है, इसलिए आप अगर लेना चाहते हो तो डीबीटी ऑन करना चाहते हो ऑन कर सकते हो। और यहाँ पर customer का account open हो गया है और उसका पूरी डिटेल ओपन होके आ गई है। बाकी ये customer को जो प्रिंट आउट देना होता है वो यहाँ आप मैंने निशान, ये डाउनलोड प्रिंट अकाउंट सर्टिफिकेट है, यहाँ पे क्लिक करके customer का मोबाइल नंबर डाल के आप उसको उसके अकाउंट का जो प्रिंट होता है वो निकाल के दे सकते हो। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो धन्यवाद।